नमस्कार, मैं हूँ दिपक सिना, घरमेपड़ो.com में आपका स्वागत है आज की क्लास में हम लोग एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक के उपर में चर्चा करने जा रहे हैं और वो है sentence and type of sentence के उपर में चर्चा करने जा रहे हैं sentence and types of sentence type of sentences इसके उपर में हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं आज के क्लास में अब question यहाँ पर उठता है कि इस टॉपिक को पढ़ना क्यों आवस्यक है इसका क्या relevance है, इसकी क्या उपयोगिता है, क्या प्रासंगिता है यह बड़ा important है सबजना और जानना तो इसको ध्यान में रखते हुए हम लोग इस पर चर्चा करना सुरू करेंगे देखे, sentence का type जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि इसका सबसे पहला प्रभाव जो पढ़ता है हमारे exam के अंदर में narration और voice से प्रस्न पूछे जाते हैं और narration और voice में जैसे narration में हम जानते हैं कि आम तोर पर जो प्रस्न पूछे जाते हैं transformation के प्रस्म पूछे जाते हैं direct speech से indirect speech में बनाना या indirect speech को direct speech में पुना convert कर देने की बात करी जाती है और voice के case में कहा जाता है कि active से passive voice बनाना और passive से active voice बनाना तो इन दोनों transformation के cases में type of sentences का knowledge होना बहुत जरूरी है क्योंकि इसके जो logics हैं इसके जो rules हैं वो type of sentences पर base किये हुए होते हैं तो इसलिए type of sentences को जानना बहुत ही आवस्यक है तो इसका जो पहला component की बात हम कर रहे हैं sentence कि sentence क्या होता ऐसे पुराने मैं अपने video में इसके उपर मैं मैंने कहा था कि इसके दो dimension है एक conceptual dimension है और एक practical dimension है तो conceptual dimension की बात यदि हम लोग करते हैं by the way तो हम लोग जानते हैं conceptual dimension फिर से मैं repeat कर दे रहा हूँ क्योंकि एक class है सीखने की बात है तो जितनी बात repeat होगी उतनी अच्छी होगी हम लोगों के लिए तो conceptual dimension में कहता है कि sentence is a group of words ये कहता है कि sentence is a group of words लेकिन क्या सब्दों का समुग होना ही काफी है तो नहीं ऐसा नहीं है इसके ये आगे कहता है कि it should be meaningful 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 अगर दोनों element को आप जोड दीजेगा तो ये निकल कर आएगा कि मेनिफुल meaningful group of words meaningful group of words meaningful group of words group of words is called sentence ये conceptual dimension और एक practical dimension है जिस practical dimension को हम लोग जानते हैं पढ़े भी हैं फिर से मैं repeat कर रहा हूं बार बार मैं कह रहा हूं कि मैं repeat कर रहा हूं वो है practical dimension और practical dimension में हम जानते हैं कि एक subject का बनावट structure के दृस्टी कौन में subject में minimum दो element होने चाहिए कम से कम subject और verb तो होना ही चाहिए और याद दिला दूं कि एदिया से दो element साथ में आ रहे हैं तो इसमें जो verb होता है वो आम तोर पर mean verb ही होता है और दूसरा कि अगर एक idealistic sentence की बात करें तो उसमें तीन element का होना आवस्थक है subject, verb, object या predicate तो चाहे तो object होगा या तो predicate होगा तो ये sentence का structure हम लोगों का practical dimension में बनता है कि ये होता है ये तो हम लोग सिर्फ एक part जान रहे हैं लेकिन sentence होने में ये आवस्थक है कि वर्व का होना आवस्थक है लेकिन हर समय ये बात लागू और संभव नहीं हो पाता है तो इसलिए हम लोग types of sentence की चर्चा करेंगे कि types of sentence कितने प्रकार के sentence होते हैं तो हम लोग type of sentence पर आते हैं कि Type of Sentence क्या-क्या होते हैं और कैसे होते हैं Types of Sentence तो Theoretically या Conceptually हम लोग देखते हैं तो Sentence को पांच प्रकार में बाटा गया है यानि Sentence के कुल मिलाकर पांच पार्ट होते हैं सबसे पहला से संटेंस होता है वो होता है हम लोगों का असर्टिव संटेंस जो सबसे पहला संटेंस होता है वो होता है असर्टिव संटेंस संटेंस कुछ पुस्तकों में इसको डिकलेरेटिव संटेंस भी कहा जाता है declarative sentence भी कहा जाता है दोनों एक ही चीज है चाहे असर्टिब सेंटंस के नाम से आप उकारे चाहे declarative sentence के नाम से आप उकारे दूसरा कहता है दूसरा जो sentence होता है वो होता है हम लोगों का interogative sentence इंटेरोगेटिव सेंटेंस जिसको प्रस्णवाच्छक वाक्य भी हम कहते हैं तीसरा टाइप अब सेंटेंस जो है वो है इंपरेटिव सेंटेंस सब को एक एक करकर मैं एक्स्प्लेइन करूँगा कि ये क्या चीज़े हैं चौधा type of sentence जो होता है वो है हम लोगों का optative sentence optative sentence और fifth and the last part of the sentence जो होता है type of the sentence होता है वो है exclamatory sentence exclamatory sentence तो total sentence के जो type होते हैं वो पांच प्रकार के होते हैं जो मैंने लिखा है और मैंने कहा भी फिर से मैं repeat कर दूँ assertive sentence या इसको declarative sentence भी कहते हैं interrogative sentence होता है imperative sentence होता है optative sentence होता है और exclamatory sentence होता है अब ये sentence क्या होते हैं concept के हिसाब से और structure के हिसाब से इसकी चर्चा हम लोग करने जा रहे हैं तो सबसे पहला हम लोग assertive sentence की बात करेंगे कि assertive sentence क्या होता है assertive sentence क्या होता है तो sentence का मतलब क्या होता है group of words meaningful group of words तो sentence का मतलब हो गया meaningful group of words दिखेगा समझेगा meaningful group of words और assertive का मतलब होता है statement यानि meaningful group of words which remains in the form of statement is called assertive sentence तो परिभासा बड़ा simple है कि meaningful group of words which remain in the form of statement मैं लिक देता हूं परिभासा इसका meaningful group of words which remains in the form of statement अब सवाल है कि ये meaningful group of words के भी से में तो हम लोग जान रहे हैं कि इसमें अगर structure से चले तो subject और verb होना चाहिए और अगर आगे की बात करें अगर इसके साथ जो maximum element की बात करें idealistic element की बात करें तो subject plus verb plus object या predicate होता है तो assertive sentence का स्वरूप जो होता है वो पहना स्वरूप जो होता है वो वही होता है कि subject plus verb होगा या दूसरा स्वरूप जो होता है वो होता है subject plus verb plus object या predicate होता है अब इसके अदर में एक दूसरा element भी बड़ा महतपूर्ण element है और वो element है punctuation mark दूसरा element जो महतपूर्ण है वो है punctuation mark punctuation mark इसको कहते हैं mark का मतलब होता है chin और punctuation का मतलब होता है विराम देने वाला यानि विराम देने वाला चिन इसको हम लोग कहते हैं punctuation mark को विराम देने वाला चिन यदि हम लोग इसका हिंदी एनुवाद करें तो हिंदी एनुवाद इसका हो जाएगा विराम देने वाला चिन और यह आप जानते हैं कि इंग्लिस में यह punctuation mark बहुत सारे होते हैं जैसे full stop होता है punctuation mark जो होते हैं वो हम लोगों का होता है full stop होता है comma होता है colon होता है semi colon होता है hyphen होता है note of exclamation होता है note of interrogation होता है तो ये सब जो है हम लोगों के punctuation mark के अंतरगात आते हैं तो इसको हम लोग बोलते हैं punctuation mark Assertive sentence का पहला structural point of view से देखेंगे तो हम लोग कहेंगे कि it should have a minimum two elements that is subject and verb and should have a maximum three elements that is subject plus verb plus object or predicate that is the first point और दूसरा point ये कहता है कि it must be punctuated यानि इस sentence को विराम देने के लिए full stop is to be used punctuation mark जो यूज करते हैं वो हम लोग full stop का यूज करते हैं punctuation mark के रूप में full stop का यूज किया जाता है ये बात को ध्यान में रखेंगे हम लोग तो ये assertive sentence का दो property निकल कर चलाया कि ये statement के form में होता और statement किसको कहते हैं जो कि subject और verb से मिलकर बना हो या subject और verb या object से मिलकर बना हो और दूसरी मुखे बात निकल कर आती है कि इसके अंद में punctuation mark के तोर पर हम लोग full stop का प्रियोग करते हैं जो कि यहां आपको मैं बता रहा हूँ assertive sentence के बाद दूसरा type of sentence जो हम लोगों का आता है वो आता है interrogative sentence दूसरा type of sentence जो आता है वो है interrogative sentence तो second type of sentence is interrogative sentence interrogative sentence definition अब आप निकाल सकते हैं बड़े मजे में आपको मैंने सिखा जिया definition निकालने का तरीका अब मान लिया जाए कि interrogative interrogative मतलब कि प्रस्न पूछने के योग्य जो हो प्रस्न पूछने योग्य हो तो interrogative कहने का मतलब हो गया question और sentence कहने का मतलब आपको भी बता कर लाय थे वो होता है meaningful group of words meaningful group of words अब यह दोनों element को मिला दीजे तो क्या निकाल कर आएगा meaningful group of words which remains in the form of question or which helps to ask the question जो प्रस्न पूछने में मदद पहुचाता है उसको interrogative sentence से कहते हूं तो इसका definition जो हो जाएगा वो हो जाएगा meaningful group of words which remains which remains in the form of question in the form of question or or which helps to which helps to asks to ask to ask question जो question पूछने में मदद पहुचाता है अब देखें असर्टिव सेंटेंस में हम लोगों ने देखा था कि दूसरा property भी देखा था और और प्रोपर्टी देखे थे punctuation mark और assertive sentence में लोग बात कर रहे थे कि assertive sentence gets punctuated with the help of full stop तो interrogative sentence में क्या हो सकता है interrogative sentence में होगा interrogative sentence gets punctuated in note of interrogation or question mark it gets it gets punctuated punctuated in it gets punctuated by a note of interrogation a note of interrogation or या इसी को हम लोग बोलते है question mark question mark प्रस्ण चिन ने जिसको कहते हैं जो कि इस रूप में होता है यह तो हो गया conceptual बाते हो गई इसका structure क्या होता है इसका structure की बात करेंगे यह दिए structural point पर इस पर discuss करेंगे तो इसके दो प्रकार के structure होते हैं पहला structure जो होता है वो होता है the very first structure वो होता है helping verb plus subject plus mean verb plus object या predicate और इसके अंत में question mark लगा दिया जाता है तो यह हो गया एग structure हो गया जिसको की हम लोग follow करते हैं जैसे मालिया जब for example यह दिए हम लोग लिखते हैं की is राम going to college अब यह उपर जो structure लिखे हैं उसके इसाफ से दिविस लेशन करते हैं तो यह helping verb हो गया यह subject हो गया यह main verb का रूप हो गया और यह हम लोगों का object का रूप हो गया जो उपर structure हम लोग बात कर रहे थे उसी structure को हम लोग follow कर रहे हैं और यहां पर note of interrogation जो आप देख रहे हैं प्रस्न वाचक चिनने लग जा तो एक structure तो इसका यह होता है दूसरा structure है कि interrogative sentence WH word या how के सहायता से भी बनाई जाती है तो दूसरा structure इसका है यह पहला है दूसरा structure जो इसका निकल कर आएगा कि interrogative sentence जो है WH word या how से भी बनाई जाती है WH word या how से भी बनाई जाती है अब सवाल यहां पर है कि what is this WH word तो WH word कहने का मतलब कि वो सारे सब्द जिसके पहले दो लेटर WH हुआ करेंगे वैसे सब्दों को हम लोग WH word कहते हैं और आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ WH word के सरिंखला में जैसे कि why हो गया why who हो गया who what हो गया when हो गया where हो गया which हो गया which हो गया whom हो गया और who हो गया यह सारे WH word के रूप में जाने जाते हैं WH word के रूप में जाने जाते हैं लेकिन हूज का प्रयोग हम directly इस question पूछने के लिए नहीं करते हैं क्योंकि यह जाकर adjective की तरह काम करने लगता है यदि इससे प्रस्ण बनाना हो तो इसके साथ noun लगाकर तब helping verb लगाकर और फिर mean verb का प्रयोग करकर हम लोग ऐसा बना सकते हैं और इसके अतरिक्त जो दूसरा सब्द है वो है हम लोगों का how से भी हम interrogative sentence बना सकते हैं यहाँ पर दो चीजें लर्ण करनी है डबलू एच वर्ड का क्या-क्या application होता है इसको हमको अच्छी तरह से समझना है अब मान लिया जाए कि डबलू एच वर्ड या how से हम लोग interrogative sentence बनाते हैं तो structure क्या बन कर आता है तो structure जो बन कर आता है वो आता है हम लोगों का कि डबलू एच वर्ड होगा या how होगा और इसको जो पहला structure है वो पूरा का पार पूरा उटकर चलाएगा और वो structure पहला जो था कि यहाँ पर helping वर्ड होगा फिर जाकर subject होगा फिर main वर्ड होगा फिर object होगा या predicate होगा और अन्त में प्रस्न वाचक चिन्ने लग जाएगा अगर यह structure मिल रहा है तो वो interrogative sentence का structure माना जाएगा जैसे for example अगर हम लोग कहते हैं कि suppose why have you decided to play cricket अगर इसका हम analysis करें उपर वाले structure से तो देखिए बड़ा simple है कि यह डबलू एच वर्ड है यह हम लोगों का helping verb है यह हमारा subject है यह हमारा mean verb है और यह हमारा object है जहां पर यह infinitive है और infinitive के बाद आप एक पुनह object का प्योग कर सकते हैं और infinitive भी जो है object का काम करता है क्योंकि यह subject और object की तरह sentence में यूज किया जाता है वर्ब में जब हम finite verb और infinite verb की चर्चाप से करेंगे तब वहाँ infinitive के detail property को में आपको बताऊंगा वर्ब क्या एक वीडियो मैंने जारी किया है जिसमें की helping verb के उपर में मैंने आपको बताई है और उसका स्रिंखला आगे आने वाले दिनों में आपको मिलेगा इसी तरह अगर how से भी हम लोग sentence बनाना चाहते हैं तो ऐसा लिखते हैं कि how has he received this message ये थोड़ा सा इस तरह से आप पढ़ लिजिएगा how has he received this message अब यहाँ पर भी हदी देखते हैं तो how हो गया ये है जे helping verb हो गया he subject हो गया received domain verb हो गया message object हो गया और इसके लिए this जो है वो adaptive का काम कर रहा हूँ वर्व के property में मैं बताऊंगा ये वर्व के application कैसे कैसे होता है फिर आप इसको relate करिएगा तो बहुत आनंद हैगा आप enjoy करिएगा अब लगेगा कि English खेल खेल की बात है अब यहाँ पर समझना एक बात बड़ा आवस्यक है कि ये तो structure जो है ये तो interrogative sentence का structure है लेकिन WH word का प्रियोग करकर या how का प्रियोग करकर यदि हम वाक्य को लिखते हैं तो वो वाक्य का स्वरूप assertive भी हो जाता है यानि कि WH word और how can be used in the formation of assertive sentence as well सवाल है कि किन कंडिशन में interrogative होगा और किन कंडिशन में assertive होगा तो एक बात तो समझ में आ रहा है कि interrogative होने के लिए condition ये है कि WH word या how के बात helping verb होना चाहिए फिर subject होना चाहिए फिर main verb फिर object या predicate होना चाहिए लेकिन जब ये assertive sentence की तरह behave करना शुरू कर देगा तो WH word के बाद subject होगा subject के बाद verb का combination हो सकता है या single verb हो सकता है और फिर object या predicate होगा तो सीखने का जो भी सह है यहाँ पर वो ये है कि this is the first dimension की WH word से हम लोग interrogative sentence बना सकते हैं और नमबर second dimension जो है कि WH word की सहायता से हम लोग की WH word की सहायता से हम लोग the second dimension is की WH word की सहायता से हम लोग WH word or how can also be used can also be used in the formation of assertive sentence और assertive sentence जब बनाएंगे तो condition क्या होगा तो condition जो होगा assertive sentence से दी बनाएंगे तो condition क्या होगा हम लोगों का सु हम लोग को समझना आवस्तक है कि इसमें condition क्या होगा हम लोगों के लिए वो हम लोग समझेंगे कि Assertive Sentence तो Condition यह है, Structural Condition लिख लिख लिजे इसको, जादा अच्छा रहेगा Structural Condition For Assertive Sentence Structural Condition यह होगा, कि WH word होगा, या how होगा, और उसके बाद subject होगा, और यह verb होगा अब भर्व चाहे तो helping verb हो, चाहे तो main verb हो, या combination of helping verb और main verb हो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, कि यहाँ पर तीनों सम्हावनाय हो सकती है helping verb हो सकता है, main verb हो सकता है, और it will be a combination of helping verb और main verb हो सकता है जो पीछे के एक वीडियो में मैं आपको बता रहा था और इसके बाद object या predicate होगा और punctuation mark में full stop लगेगा यह फर्क है जैसे कि माल लिया जाए इसके पीछे वाले slide में हम लोग लिखे थे Why have you decided to play cricket? अगर इसी को assertive sentence के form में हम लोग लिखेंगे तो हम लोग लिखेंगे Why you have decided to play cricket? और अंत में आकर यह punctuation mark fully stop लग जाएगा या इसके पीछे के slide में दूसरा हम लोग लिखे थे How had he received this message? अगर इसको assertive sentence के रूप में लिखेंगे तो हम लोग ऐसा लिखेंगे How he has received this message? How he has received this message? यह ऐसा हम लोग लिखेंगे और अंत में full stop लगा देंगे यह full stop हो जाएगा अभी यह assertive sentence का रूप ले लेगा तो इसलिए हम लोग यह नहीं मान कर चलें कि WH word या how से बनने वाला जो भी sentence होगा वो हमेशा interrogative sentence होगा WH word और how से बनने वाला sentence assertive भी होगा अब इसका application कहां पर होता है? तो इसका application बड़ा beautifully narration में होता है जब कभी भी आप interrogative sentence का indirect speech बनाईएगा तो indirect speech में जो reported speech वाला part होता है वो हमेशा ही assertive sentence के form में हो जाता है वो interrogative sentence में direct speech में लिखा हुआ होगा लेकिन जब indirect speech बनाईएगे तब वहाँ पर वो assertive sentence के form में हो जाएगा So this is why it was necessary to know कि WH word और how से बनने वाले जो वाक्य होते हैं वो interrogative भी होते हैं और साथी साथ वो assertive भी होते हैं तो इस बात को आप ख्याल में रखेगा कई दफ़ा क्या होता है कि यदि वाक्य simple present में हो या simple past में हो यदि माल लिया जाए कि वाक्य present and definite में हो तो ऐसा यदि लिखते हैं हम लोग राम, प्लेज, क्रिकेट अब ये assertive sentence का एक form है अगर इसको interrogative sentence में हमको बदल खर लाना है तो यहाँ पर हमको helping verb पहले लाना होगा तो जब कभी वाक्य में B1 लगा होता है या B5 लगा होता है B1 कहने का मतलब verb plural in number और B5 कहने का मतलब verb singular in number यदि B1 लगा होगा है तब इसका मतलब ये है कि उस वाक्य में present and definite की बात कर रहा हूँ helping verb के रूप में do छुपा हुआ है और B5 लगा हुआ है तो उस वाक्य में helping verb के रूप में डज छुपा हुआ हूँ तो जैसे अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं यहाँ प्लेज लिखा हुआ है यानि B5 लिखा हुआ है तो इसका मतलब यह निसकर्स निकल कर आ रहा है कि यहाँ helping verb के रूप में डज छुपा हुआ है तो जब इसका हम लोग interrogative sentence बनाएंगे तो कुछ इस प्रकार से बनाएंगे डज, राम, प्ले, क्रिकेट वर्व का और अंत में प्रस्णवा चक्चिन लगाएंगे वर्व का एक रूप मैं बताया हूँ लेकिन अभी application नहीं बताया हूँ लेकिन यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि जिस किसी वाक्य में do, dutch या by the way did का प्रियोग किया गया हो तो वैसे वाक्य में mean भर्व हमेशा भीवन फॉर्म में आ जाता है जैसे यहाँ आप देख रहे हैं कि mean भर्व भीवन फॉर्म में आ गया है वो इसलिए आ गया है कि dutch जो है वो इसमें लगा हुआ है अब इसी को उलट कर यदि हम करें तो हम इसको ऐसा समझ सकते इसी को यदि assertive sentence में हमको convert करना पड़े तो हम कैसे कर सकते हैं तो इसके लिए एक formula याद रखेगा कि do प्लस यदि भीवन हो तो वो convert जो होगा वो भीवन में हो जाएगा में भर्व अगर dutch प्लस भीवन हो तो वो convert हो जाएगा भी 5 में अब देखे इसमें समझने की बात क्या है जो मैं बता हूँ जैसे हम लोग कहते हैं कि do they watch cricket अब ही हम लोगों का interrogative sentence है अब ये narration में अगर इसको उलटना पड़ता तो assertive मिले जाते तो assertive मिले जाएगे तो पहले subject आएगा तो पहले तो they आजाएगा अब do और watch है यानि कि जो formula मैंने बताया कि do प्लस भीवन is equal to b1 हो जाता है यानि do खतम हो जाएगा और watch चलाएगा they watch cricket हो जाएगा और full stop लग जाएगा या मालिया जाएग दूसरा हम लोग लिखते हैं suppose करते हैं कि does see sing a song अल्राइग डज see sing a song अब इसको यदि assertive में लाना हो तो subject तो अपने जगापर c है वो तो c रही जाएगा इसमें कोई फर्क नहीं आएगा और dudge और sing sing जो है वो b5 है हम लोगों का तो dudge और b5 यदि मिल जाता है तो वो b5 के रूप में ही रह जाएगा तो sorry dudge और b1 sing तो b1 है ना गलती हो गया यहाँ पर इसको ऐसे कर लेते हैं dudge और b1 यदि आ गया तो वो b5 में convert हो जाएगा तो sing को b5 में convert करेंगे तो बन जाएगा c sings a song ये problem helping verb ढूनने का जो आपको आएगा सिर्फ दो परकार के tense में आएगा वो present and definite में आएगा और past and definite में आएगा इसके लावा और कहीं नहीं आएगा जैसे past and definite का यदि हम लोग एक्जामपुल लेते हैं by the way suppose कर लेते हैं कि past and definite का एक्जामपुल लेते हैं past and definite का तो past and definite में यदि हम लोग assertive sentence लिखते हैं तो क्या लिखेंगे भाई अगर कोई एक example ले लेते हैं जैसे लिखते हैं कि he wrote all later अब इसको interrogative में बनाना है तो wrote जब लगा हुआ है तो इसके अंदर में helping verb जो है did छुपा हुआ और did लग जाएगा तो भीवन लग जाएगा तो जब इसको convert करेंगे तो helping verb के रूप में did आ जाएगा हम लोगों का helping verb के रूप में यह आ जाएगा हम लोगों का did और subject as it is रहेगा did के साथ भीवन होगा तो wrote का भीवन लगाएगे तो right हो जाएगा और a later हो जाएगा और अंद में question mark लग जाएगा और यदि इसी को assertive में change करना हो तो did प्लस भीवन is equal to क्या होता है भीटू होता है याद रखिएगा तो इसको जब assertive में change करेंगे तो he तो subject as it is रह जाएगा did प्लस भीवन को change करेंगे तो भीटू हो जाएगा तो यह हो जाएगा wrote और यह हो जाएगा a later so he wrote a later और अरंध में यह pull stop हो जाएगा तो यह समस्या सिर्फ आपको इसी दो प्रकार के tenses में आएंगे बात बाकी सारे प्रकार के tense में helping वर्वस साथ में लगा होता है तो इसलिए उसको assertive से interrogative बनाना और interrogative से assertive बनाने में आपको कोई कठिनाई और परिसानी नहीं होगी तो यह interrogative sentence के विशह में एक बहुत जानकारी थी क्योंकि यह जानकारी बहुत आवस्यक है क्योंकि यह narration में बहुत ज़्यादा मदद करने वाला है और voice में भी बहुत ज़्यादा मदद करता है याद रखेगा वालस में फरक क्या हो जाता है खास करके present indefinite और past indefinite में कि अधि present indefinite में वालस अगर interrogative sentence से है दू से बना हो तो वो आर में convert होता है डज से बना हुआ हो तो वो is और am में कनवट होता हो और did से बना हुआ हो, तो ये depend करता है, वो या तो was या were में convert करता है इसको हम लोग relate करेंगे, जब narration और was के class में हम लोग आएंगे तब हम लोग इसको relate करेंगे, type of sentences को relate करेंगे तो ये जो था हम लोगों का, वो था हम लोगों का integrative sentence का importance की बात कर रहे थे इंट्रगेटिव संटेंस का क्या importance होता हूँ इसके बाद next type of sentence जो बच गया वो हम लोगों का बच गया imperative sentence, optative sentence and exclamatory sentence तो ये जो तीन प्रकार के sentence है imperative, optative and exclamatory sentence ये स्रिंखला के अगली कड़ी में मैं आपको बताऊंगा sentence के इसी स्रिंखला के अगली कड़ी में बताऊंगा